गुड मॉर्निंग, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हाजिर हूं आपके सामने जीसीपी का नया लेक्चर लेके, जिसमें आज मैं आपको बताने वाला हूं कि cloud memory store for जो redis है उसका डेमो कैसे कर सकते हैं। इससे पहले पिछले लेक्चर में 52 नंबर का जो लेक्चर था उसमें थ्योरी ऑलरेडी पूरी डिस्कस कर ली गई है। आज हम इसका पूरा डेमो करके देखेंगे। बेहद आसान डेमो है, जो भी सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैं आपको लैब में ही समझा दूंगा। यहाँ जस्ट मैंने कुछ बुनियादी बातें लिखी हैं, आप कह सकते हैं कि जो थोड़े से स्टेप्स हैं वो मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं। सारे स्टेप्स यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर मैं यहीं लिख दूंगा तो फिर लैब में फिर वो रिपीटिशन ही होना है, वहां पे ऑलरेडी डिस्कस किया गया है। यहां पर जस्ट इतना बताया कि आपको जीसीपी अपना जो आपका अकाउंट है उसमें लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद डेटाबेस के अंदर ये ऑप्शन आपको मिलेगा, वहां पे आपको redis सेलेक्ट करना है। memorystore में जाकर redis आप सिलेक्ट करेंगे और वहां पे आपको उसका एपीआई इनेबल करना है। ये सारे स्टेप लैब में भी दिखाऊंगा। इनेबल होने के बाद वहां पे आपको एक इंस्टेंस क्रिएट करना है। जी हाँ, वहां पर एक इंस्टेंस क्रिएट करेंगे। बैक एंड में अगर आप समझने की इस चीज को कोशिश करें तो बैक एंड पे एक वर्चुअल मशीन ही बनी होती है, बट वो आपको बनानी कहां है, डेटाबेस के अंदर बनानी है, वीएम में जाके नहीं बनानी, कंप्यूट ऑप्शन में। तो वहां पे आप एक इंस्टेंस क्रिएट करेंगे। इंस्टेंस क्रिएट करते टाइम आपसे कुछ चीजें पूछेगा, जैसे कि इंस्टेंस आईडी आप क्या रखना चाहते हैं, डिस्प्ले नेम आप क्या रखना चाहते हैं, आप बेसिक सिलेक्शन के साथ जाना चाहते हैं या स्टैंडर्ड सिलेक्शन के साथ जाना चाहते हैं। बेसिक्स में कुछ फीचर कम मिलेंगे, स्टैंडर्ड में आपको रेप्लिका जैसे फीचर मिल जाएंगे। तो आपकी चॉइस है, आप बेसिक पे जाना चाहते हैं या स्टैंडर्ड पे जाना चाहते हैं। उसके बाद वो पूछेगा कैपेसिटी भी आप बेसिक चाहते हैं या स्टैंडर्ड चाहते हैं, क्या फर्क है। बेसिक में आप एक जीबी रैम मिनिमम ले सकते हैं और मैक्सिमम तीन सौ तक जा सकते हैं, लेकिन आप स्टैंडर्ड में जाएंगे तो वहां आपको मिनिमम पांच जीबी रैम लेनी ही पड़ेगी और मैक्सिमम वहां पर भी तीन सौ है। लेकिन फायदा ये होगा, अगर आप स्टैंडर्ड सेलेक्ट करते हैं तो आपके पास रीड रेप्लिका का जो ऑप्शन है वो इनेबल हो जाएगा, लेकिन अगर आप बेसिक के साथ जाते हैं तो रीड रेप्लिका बाय डिफॉल्ट आपको नहीं मिलता है। रीजन आपको सिलेक्ट करना है, किस रीजन में यह काम आप करना चाहते हैं और किस जोन में आप करना चाहते हैं। तो कहने का मतलब ये जोन में होता है, जोन स्पेसिफिक है, आपको जोन के अंदर यह काम करना पड़ेगा। और एक और बात बता दूं कि ये जो इंस्टेंस क्रिएट होता है इसकी पब्लिक आईपी नहीं होती है, प्राइवेट आईपी होती है। यानी इसे एक्सेस करने के लिए आपको एक दूसरा सर्वर बनाना पड़ेगा, उसके थ्रू आप इसके अंदर जाएंगे, that is known as jump server, ठीक है। और वो कहां पे होना चाहिए, सेम रीजन के अंदर होना चाहिए और सेम वीपीसी के अंदर होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैं लैब में दिखाऊंगा आपको। रीड रेप्लिका जीरो से लेके फाइव तक, अगर जीरो करते हो इट मींस नन, आप कोई रीड रेप्लिका नहीं लेना चाहते। अदरवाइज पांच रेप्लिका तक आप जा सकते हो, दो ले सकते हो, तीन ले सकते हो, चार ले सकते हो, मैक्सिमम पांच रीड रेप्लिका तक आप ऑप्शन में सेलेक्ट कर सकते हो।
सेटअप कनेक्शन के अंदर ये आपसे पूछेगा कि ये जो आप सेटअप कर रहे हो, ये जो इंस्टेंस क्रिएट कर रहे हो, ये किस वीपीसी के अंदर आप बना रहे हो। तो आपके, मेरे, हम सबके अकाउंट में एक डिफॉल्ट वीपीसी जो बना है उसी में हमें इस लैब को करना है, तो हम वहां पे वो डिफॉल्ट वीपीसी सेलेक्ट करेंगे। मेंटेनेंस में आप बता सकते हैं कि हम मेंटेनेंस विंडो क्या रखना चाहते हैं, किस टाइम पे मेंटेनेंस वाला काम होना चाहिए। इस तरह की सारी बुनियादी बातें लिखने के बाद आप इंस्टेंस को क्रिएट करेंगे। क्रिएट करने के बाद इसकी एक प्राइवेट आईपी आपको मिल जाएगी। उसके बाद आपने क्या करना है, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं यहां पे कि देखिए ये मेरा जीसीपी का अकाउंट है और मैं फिलहाल सपोज किसी रीजन में हूं, यूएस के किसी रीजन में हूं। यहां पे आप जिस भी रीजन में हैं और जिस भी जोन में हैं वहां आपको एक वीएम क्रिएट करनी पड़ेगी। इस वीएम के पास एक पब्लिक आईपी होगी और यहां आपकी ऑलरेडी जो आपकी रेडिस इंस्टेंस है वो आपका बना हुआ है जिसके पास पब्लिक आईपी नहीं है। बट क्योंकि दोनों सेम रीजन सेम जोन के अंदर है तो ये आपस में प्राइवेटली कम्युनिकेट कर सकती हैं, यानी कि प्राइवेट आईपी के थ्रू कम्युनिकेट किया जा सकता है। ऐसे में आप क्या करेंगे, एज अ यूजर आप पहले इस वीएम का एसएसएच लेंगे क्योंकि इसके पास पब्लिक आईपी है, आप इसका एसएसएच लेंगे। इसका एसएसएच लेने के बाद जब हम इस मशीन के अंदर घुस जाएंगे तो इस मशीन के अंदर घुस के हम इसका एसएसएच लेंगे, हम कमांड चलाएंगे, इसकी प्राइवेट आईपी डालेंगे और हम इस वीएम से इस वीएम के अंदर जंप कर जाएंगे। That is why this server is known as jump server. Jump server वो सर्वर होता है जिसके थ्रू हम दूसरे में कूद जाते हैं। तो ये जंप सर्वर है, जंप सर्वर से हम इसके अंदर चले जाएंगे और इसके अंदर जाके फिर जो भी काम हमें इस डेटाबेस सर्वर के अंदर करना है हम कर सकते हैं। छोटी मोटी कमांड, छोटी मोटी टेस्टिंग मैं आपको करके दिखाऊंगा, रेडिस इंस्टेंस के अंदर कैसे काम हो सकता है आपको दिखाऊंगा। तो ये एक बड़ी दिलचस्प लैब है। जनरली ये लैब लोग कवर नहीं करते हैं या इस तरह का कंटेंट आपको यूट्यूब पर तो एटलीस्ट फ्री में नहीं मिलेगा, बट I will try कि ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक और इसकी लैब मैं यहां पर लेकर आऊं, क्योंकि ठीक है एक बार को थ्योरी तो कोई भी करा देगा नेट पे से देख के या डॉक्यूमेंट देखकर, बट लैब भी इंपॉर्टेंट है। सो मैं ये सारी लैब भी कवर करता जा रहा हूं। इवन मेरे पास अब ये खुशी की बात है कि अब बहुत सारे लोगों के अब तक जितने वीडियो मैंने डाले हैं उन्हीं के बेसिस पर क्लाउड एसोसिएट, जो जीसीपी एसोसिएट क्लाउड इंजीनियर का सर्टिफिकेट है वो निकलने लगा है। बहुत सारे लोगों ने लिंक्डइन पे हमें टैग किया है और ये बताया है कि सिर्फ हमारे वीडियो देखकर उनका एसोसिएट क्लाउड इंजीनियर का एग्जाम निकल रहा है। तो ये बड़ी खुशी की बात है कि अभी मेरी सीरीज पूरी भी नहीं हुई है, उससे पहले कंटेंट से लोगों को काफी हेल्प मिल रही है एंड I will try कि मैं और कंटेंट भी लेकर आऊं। चलिए ये सीधा अब लैब पर चलते हैं और इसको करके देखते हैं।
तो लो जी आ गए अपनी लैब के ऊपर और सबसे पहले ये गूगल क्लाउड का कंसोल है, यहाँ पे आपको डैशबोर्ड पे क्लिक करना है।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मेरा कंसोल है। मैं अभी फ़िलहाल प्रोजेक्ट नेम जो है मेरा Technical Guftgu है और ये मेरी प्रोजेक्ट आईडी है। किसी भी एक प्रोजेक्ट के अंदर आप इस लैब को कर सकते हैं, क्योंकि जैसा मैंने बोर्ड पे बताया मेमोरी स्टोरी की लैब है, तो memorystore पे चलते हैं। आप यहाँ पे डेटाबेस में आएंगे और यहाँ पे डेटाबेस के अंदर आपको जो है memorystore का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, आप redis के साथ भी जा सकते हैं, memcache के साथ भी जा सकते हैं, बट redis थोड़ा सा बेटर है in case of Memcache, but as per the requirement, जो भी आपकी इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट है, आपके क्लाइंट ने आपसे मांगा है, उस हिसाब से आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। redis एक ओपन सोर्स है जैसा कि आपको पता है, तो इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे सबसे पहले आपको, क्योंकि हम पहली बार इस प्रोजेक्ट में इसके ऊपर लैब कर रहे हैं, तो हमें एपीआई इनेबल करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर एपीआई को इनेबल कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरी एपीआई इनेबल होने के बाद मुझे यहाँ पे कुछ इस तरीके का ये कंसोल नज़र आ रहा है, जहाँ पे redis का भी ऑप्शन है, memcache का भी ऑप्शन मेरे पास है। तो फिलहाल memcache की मुझे यहाँ पे इसकी भी इनेबल करनी पड़ेगी, बट हमें redis पे काम करना है, तो redis ऑलरेडी एपीआई इनेबल हो गई है, तो मैं redis को ही सिलेक्ट रखूंगा। और यहाँ पे क्रिएट इंस्टेंस का ऑप्शन है। याद रखिएगा जो ये redis इंस्टेंस बनता है ये बैक एंड पे एक वर्चुअल मशीन ही होती है जिस पर ये चल रहा होता है। तो यहाँ पे आपको क्रिएट इंस्टेंस पे क्लिक करना है। यहाँ आप इंस्टेंस आईडी कुछ भी ले सकते हैं, जो भी आप इसको नाम देना चाहते हैं। And the instance ID is a permanent and unique identifier, तो ये आपको याद रखना है कि ये बाद में चेंज नहीं हो सकता है और ये यूनिक भी होना चाहिए। तो यहाँ पर जैसे मैं ले लेता हूँ माई इंस्टेंस या मेमोरी इंस्टेंस, इसको नाम दो मेमोरी इंस्टेंस या मेमोरी टीजी, क्योंकि ये Technical Guftgu का है तो इसको मेमोरी इंस्टेंस ही कर दें hyphen TG. And let's see कि क्या ये अवेलेबल है। ठीक है, ये अवेलेबल है। डिस्प्ले नेम आप कुछ भी ले सकते हैं, आप जो भी लेना चाहिए, ये मतलब लोकल रहता है तो ये यूनिक नहीं होता। आप यहाँ पे भी कुछ भी नाम दे सकते हैं। मैं कह रहा हूँ माई टी जी memorystore, कुछ इस तरीके से मैं नाम दे रहा हूँ, या सॉरी redis मैं इसको नाम दे रहा हूँ, माई टी जी redis. इवन यहाँ भी मुझे इसको redis इंस्टेंस ही कहना चाहिए, it makes more sense, Redis instance dash T G. तो हम इस नाम के साथ जाते हैं, नाम आप कुछ भी ले सकते हैं, वो यूनिक होना चाहिए। टीयर में आ जाएं तो भाई ये आपसे कह रहा है कि आपके पास दो टीयर अवेलेबल है, बेसिक एंड स्टैंडर्ड। बेसिक जैसा कि साफ लिखा है लोअर कॉस्ट है, लेकिन यहाँ पे हाई अवेलेबिलिटी नहीं मिलेगी। इससे मतलब ये है कि अगर एक जोन आपका खराब हो जाएगा, क्योंकि ये जो redis इंस्टेंस होता है ये एक जोनल सर्विस है, अगर वो जोन डाउन हो गया तो फिर आपको उसको जो है वो आप उसे एक्सेस नहीं कर पाएंगे और जो डेटा है वो भी इनएक्सेसिबल हो जाएगा। लेकिन अगर आप फेल ओवर चाहते हैं, हाई अवेलेबिलिटी चाहते हैं, तो आप स्टैंडर्ड को सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए अगर बेसिक के साथ जाते हैं तो प्राइस आ रहा है दो डॉलर पर मंथ, जहां पे 16 जीबी की स्टोरेज आपको मिल रही है। और ये प्राइस लोकेशन वाइज मेंशन करती है, तो ये यूएस सेंट्रल की प्राइस है। अगर मैं स्टैंडर्ड करूं तो आप देखिएगा प्राइस बदल जाएगी। मैं स्टैंडर्ड पे क्लिक करता हूं, ये हो गई है 805, लेकिन उसमें क्या-क्या मिल रहा है, दो रीड रेप्लिका मिल रहे हैं अलग-अलग जोन के अंदर, ताकि अगर एक जगह आपका, जो जोन है वो डाउन हो जाए तो बाकी दो जगह से आपका डेटा एक्सेस किया जा सकता है। बट रीड रेप्लिका है, नॉट राइट रेप्लिका, ठीक है, सिर्फ रीड रेप्लिका ये है, यानी रीड कर सकते हैं। स्टोरेज भी आप जैसे जैसे बढ़ाते जाएंगे, अगर आप 16 की जगह 32 करेंगे तो प्राइस बढ़ जाएगी। आप देखें अब 1600 हो गई, और 16 जीबी पे कितनी प्राइस आ रही थी, 805, यानी सिर्फ 16 जीबी और बढ़ा देने से आपकी प्राइस पे बहुत फर्क पड़ रहा है। आप देखें 32 आप कर दें 1611 पे जा रहा है, आप यहाँ पे 64 कर दें ये दो, दो हज़ार छह सौ तिरसठ। क्यों जा रहा है ऐसा? क्योंकि ये नॉर्मल स्टोरेज नहीं है दोस्तों, ये रैम है, ये रैम है, इसी के अंदर आपका रहता है। और मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है इसकी, 300 जीबी है, यानी अगर आप यहाँ पे 301 दोगे तो ये एरर दे देगा। एट प्रेजेंट 300 जीबी तक आप ले सकते हो, लेकिन उस केस में जो बिल आएगा वो दस हज़ार पाँच सौ बारह डॉलर का आएगा, यानी लाखों रुपए में आएगा। तो बेहतर है इसको हम एक जीबी लेकर चलें। अगर हम एक जीबी लेके चलते हैं तो ये कह रहा है कि मिनिमम 5 चाहिए, तो ये भी एग्जाम का पॉइंट हो सकता है, याद रखिएगा। मैक्सिमम 300 है और मिनिमम आपको, आ, 5 लेना पड़ेगा when read replicas are enabled, यानी कि स्टैंडर्ड के केस में। अगर मैं बेसिक में जाऊंगा तो मैं एक ले सकता हूं, क्योंकि मैं पहले ही कह रहा हूं कि मुझे सस्ता चाहिए। तो in case of basic you can go with one GB, और वन जीबी का फिर अगर आप वन जीबी के साथ जाते हैं तो पैंतीस डॉलर पर मंथ का प्राइस आपका पड़ता है। तो डेवलपमेंट के लिए आप बेसिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रोडक्शन में रियल टाइम में आप हमेशा स्टैंडर्ड के साथ जाएंगे। तो बेसिक में वन जीबी हो सकता है, बट स्टैंडर्ड में याद रखिएगा मिनिमम पाँच जीबी होना ज़रूरी है। तो बेसिक के साथ चलते हैं क्योंकि हमें सिंपल टेस्टिंग करनी है, तो वन जीबी की कैपेसिटी हम ले लेते हैं। याद रखिएगा ये एक जोनल सर्विस है, तो रीजन के साथ साथ जोन सेलेक्ट करना ज़रूरी है। अगर आप खाली एनी छोड़ देंगे उस केस में गूगल अपने आप से कोई भी जोन आपको लेकर एलोकेट कर देगा। तो मैं यहाँ पर अपनी मर्जी से वन ए ले लेता हूँ। रीड रेप्लिका मेरे केस में अब यहाँ पे नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि मैंने बेसिक को सेलेक्ट किया है। अगर मैं स्टैंडर्ड करता तो आई विल शो यू, मैं यहाँ पे पहले मिनिमम पाँच कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे अपनी मर्जी के रीड रेप्लिका मैक्सिमम पाँच तक ले सकता हूँ। याद रखिएगा ये एग्जाम का सवाल है, इंटरव्यू का सवाल है कि आप memorystore में कितने रीड रेप्लिका बना सकते हैं। तो याद रखिएगा पाँच तक की लिमिट है, आप एक पे जा सकते हैं, एक के साथ जाएंगे तो प्राइस ये पड़ने वाली है, आप यहाँ पे पाँच के साथ जाएंगे तो प्राइस ये पड़ने वाली है, और नो रीड रेप्लिका भी कर सकते हैं। यानी कि जरूरी नहीं है कि स्टैंडर्ड के साथ जा रहे हो तो आपको रेप्लिका लेना ही लेना है, आप चाहें तो आप नो रीड रेप्लिका के साथ जा सकते हैं।
Configure a primary and one replica across zone for high availability, replica is not enabled for reads. ठीक है, तो ये यहाँ पर कुछ बात ये कह रहा है, वन रीड करते हैं तो ये कह रहा है कि ये हमने इनेबल कर दिया है हाई अवेलेबिलिटी फॉर रीड्स। ये करेंगे तो ये कहता है कि आपका रेप्लिका इनेबल नहीं है रीड राइट के लिए, आप एक ही उसके साथ जा रहे हो। तो इट्स योर चॉइस, आप क्या सेलेक्ट करना चाहते हैं। इवन यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस हैं जो इनेबल हो जाएंगे इन केस ऑफ स्टैंडर्ड, अभी टाइम टू टाइम मैं आपको दिखाता जाऊंगा। बेसिक का केस है तो मैं यहाँ पे वन लेके चल रहा हूँ। मैंने रीजन यहाँ पे आयोवा लिया है, यूएस सेंट्रल वन ए ले लिया है। रीड रेप्लिका अब इस केस में नहीं दिखेगा। Setup connection, choose how you would like applications to access your instance, choice is permanent. याद रखिएगा जिस भी नेटवर्क में आप इसको बनाएंगे उस ही नेटवर्क में ये रहेगा और आपको उसी नेटवर्क से फिर इसको जंप सर्वर बना के एक्सेस करना पड़ेगा। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। तो फिलहाल मेरे केस में एक ही नेटवर्क है मेरे पास, वर्चुअल नेटवर्क, तो मैं डिफॉल्ट तो मैं उसी के साथ जा रहा हूं और उसी के अंदर इसको बना रहा हूं। Connection, choose how would you like to manage your IP range and network connection to the memory store network. Your choice is permanent. By default ये कह रहे हैं कि डायरेक्ट पियरिंग है, automatically configure peering between the authorized network. कौन सा ऑथराइज्ड नेटवर्क है? डिफॉल्ट, इसके और मेरे memorystore के बीच में, यानी कि अगर मैं इस नेटवर्क के अंदर कोई वर्चुअल मशीन बनाऊंगा तो उसके थ्रू मैं इस memorystore को डायरेक्टली एक्सेस कर सकता हूं, there is a direct peering. But अगर आप कोई प्राइवेट सर्विस एक्सेस चाहते हैं, कुछ और चाहते हैं, तो दैट यू कैन डू, आप वो चीज़ें कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको वो सेटअप करना पड़ेगा। फिलहाल हम यहाँ पे जो डिफॉल्ट सर्विस है डायरेक्ट पियरिंग उसके थ्रू चलते हैं। सिक्योरिटी की बात करें तो यहाँ पे इनेबल ऑथराइजेशन को आप कर सकते हैं, इन ट्रांजिट एनक्रिप्शन आप कर सकते हैं और कस्टमर मैनेज एनक्रिप्शन की का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, क्योंकि डेटाबेस है बहुत क्रूशियल होता है, तो यहाँ पे सारे के सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। मेंटेनेंस की बात करें तो about twice a year instances must undergo routine maintenance to fix bugs, prevent security exploits and perform upgrades. Your instance must be restarted while updates are made, but you can choose when this happen. तो आप मेंटेनेंस के लिए उन्हें टाइम बता सकते हैं कि भैया इस टाइम पे आप, आ, जो है मेरा जैसे संडे के दिन, आ, जनरली काम कम रहता है तो मैं संडे को रात का टाइम सेलेक्ट करूंगा, रात को एक से दो मैं ऐसा टाइम ले लेता हूं, तो वो जब भी मेंटेनेंस का काम करेंगे करेंगे इसी ड्यूरेशन में। तो ये चीज़ मैं उनको डिफाइन करके चल सकता हूं कि आपने जब भी करना है आप यहाँ पे करें। ठीक है, तो ये एक यहाँ पे चीज़ हो गई। कॉन्फ़िगरेशन पे आए तो customer customize the behaviour of your instance Redis configuration and enable snapshot. ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों वर्जन सेलेक्ट करना, क्योंकि ऑन प्रेम के अंदर आपका रेडिस जिस भी वर्जन पे चल रहा है, याद रखिएगा अगर आप ऑन प्रेम से यहाँ पे आ रहे हैं, माइग्रेट कर रहे हैं या आप कनेक्ट कर रहे हैं, तो जो वर्जन आपका ऑन प्रेम पे है उसी वर्जन के साथ आपने रहना है। ये भी एग्जाम का सवाल हो सकता है कि कौन-कौन से वर्जन यहाँ पे अवेलेबल हैं, तो याद रखिएगा सिर्फ चार वर्जन यहाँ पे अवेलेबल हैं, 3.2, 4.0, 5.0 एंड 6.x। ये चार वर्जन ही यहाँ पर अवेलेबल हैं। आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से लिख लीजिएगा, कॉपी में लिख लीजिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। शेड्यूल रेडिस डेटाबेस स्नैपशॉट, अगर आप स्नैपशॉट्स एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड पे लेते रहना चाहते हैं तो आप वो शेड्यूल कर सकते हैं। जैसे में आपके स्नैपशॉट बनते रहेंगे तो उसका फ़ायदा यही है कि वो एक काइंड ऑफ बैकअप है जो आप रख सकते हैं, तो वो डेली बेसिस पे या जो भी आप प्लान करेंगे आप कर सकते हैं। तो ये कुछ ऑप्शंस है दोस्तों जो मैंने आपको यहाँ पे मेमोरी स्टोर के लिए दिखा दिए हैं और साफ-साफ लिखा है cloud memory store for Redis is a fully managed Redis service for the Google Cloud Platform. Fully manage का मतलब एज यूजुअल आपको पता है कि यानी गूगल ही सारा कुछ देखता है। तो मैंने बेसिक टीयर लिया है, अमेरिका लोकेशन ली है, मैक्सिमम थ्रूपुट मुझे 500 मिल रहा है 2000 में से। देखें अगर मैं यहाँ पे स्टोरेज को बढ़ाता हूँ और मैं यहाँ पे 100 जीबी करता हूँ तो सी मेरे को मैक्सिमम थ्रूपुट मिल रहा है 2000 का, यानी it depends on the storage. अगर ये भी इंटरव्यू में सवाल आ जाता है तो याद रखिएगा थ्रूपुट डिपेंड करेगा आप स्टोरेज कितनी ले रहे हो। एक ही स्टो-, एक ही जीबी की स्टोरेज ले रहे हो तो आपको मिनिमम मिलेगा 500 एमबी पर सेकंड, मेगाबाइट है ये, मेगाबिट नहीं है, बी कैपिटल है यहाँ पे, याद रखिएगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपने याद रखनी है। प्राइस आ रही है पैंतीस डॉलर पर मंथ और घंटे के हिसाब से लगने वाली है, तो कोई मसला नहीं है, थोड़ा सा प्राइस आएगा इसे काम करने का। यहाँ पे अब इस पर क्लिक करते हैं, मैं वर्जन जो है फ-, कोई भी लेके चल सकते हैं, 5 ले लें, 6 ले लें, तो मैं 5 ही ले लेता हूँ, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर मुझे ठीक लग रही हैं, कुछ भी ऐसा चेंज करने की ज़रूरत नहीं लग रही है। हम यहाँ पे क्रिएट इंस्टेंस पे क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं तकरीबन 5 मिनट इसको लगे हैं और 5 मिनट के अंदर जाकर ये मशीन मेरी रेडी हो गई है। तो यहाँ पर अब इसे रेडी होने के बाद जो एक दिलचस्प बात आपको यहाँ नज़र आ रही है वो ये नज़र आ रही है कि यहाँ पे जो आईपी मुझे मिला है ये प्राइवेट आईपी आप देख सकते हैं, ये 10 से स्टार्ट है और 10 जो होता है वो प्राइवेट आईपी के लिए रिजर्व होती है हमारी रेंज। तो यहाँ पे 10 डॉट समथिंग की रेंज मुझे मिली है और ये पोर्ट नंबर है जिसके थ्रू आप इसे एक्सेस करते हैं। हमेशा याद रखिएगा अगर आपने memorystore for Redis instance आपने एक्सेस करना है तो 6379 पोर्ट पर ही एक्सेस होता है। फिलहाल मैंने एक जीबी की कैपेसिटी ली हुई है, बाकी सारी चीज़ें नॉट एप्लीकेबल या डिसेबल मुझे नज़र आ रही हैं। आप इन्हें टी एल एस स्कोर इन चीज़ों को इनेबल कर सकते हैं। वर्जन मैं 5.0 लेकर चल रहा हूँ और बेसिक मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ। बाकी की चीज़ें अभी इसके अंदर से एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन एक बार इसका एक्सेस लेकर देखते हैं। अब क्योंकि ये प्राइवेट आईपी के थ्रू यहाँ पर मेंशन है तो आप इसका डायरेक्टली एक्सेस नहीं ले पाएंगे। लेट्स क्लिक ऑन इट, एक बार ट्राई कर लेते हैं क्या डायरेक्ट एक्सेस मुझे यहाँ पे कहीं नजर आ रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एडिट है, डिलीट है, इंपोर्ट है, एक्सपोर्ट है, लेकिन यहाँ कहीं कनेक्शंस पे जाते हैं एंड लेट्स सी, यहाँ कनेक्शंस पे भी मुझे ये कह रहा है कि भैया ये इसकी एंड पॉइंट है, प्राइवेट आईपी है, ये मुझे ये दे रहा है, ये कह रहा है कि ये आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कहीं कनेक्ट करने का ऑप्शन नहीं नजर आ रहा है। तो कनेक्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक वर्चुअल मशीन यानी कि जिसे आप जंप सर्वर कह लें, बैशन होस्ट कह लें, जिसके थ्रू हम इसमें घुस सकते हैं, वो बनाना पड़ेगा। तो आप कंप्यूट इंजन में जाके वीएम इंस्टेंस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जब आप वीएम इंस्टेंस पे आएंगे तो आपको क्रिएट इंस्टेंस पे क्लिक करना है। ये लैब ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ बहुत सारी डिटेल में वीएम इंस्टेंस, तो यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। सिंपल एक नाम ले लेते हैं इसको, इसको नाम ले लेते हैं जंप सर्वर। और यहाँ पे रीजन आपको वही लेना है जिस रीजन में आपने वहाँ पे उसको बनाया है। वैसे आप दूसरा रीजन भी ले सकते हैं, रीजन से कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, थोड़ा सा लेटेंसी पे या कनेक्टिविटी में फ़र्क पड़ेगा, लेकिन नेटवर्क शुड बी सेम, यानी डिफ़ॉल्ट नेटवर्क है तो डिफ़ॉल्ट लेना पड़ेगा। अगर आप दूसरे नेटवर्क में बनाएंगे तो कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे जनरल पर्पज़ में जाके सस्ते वाला लेना है तो यहाँ पे एन वन ले लीजिए आप, आपका काम चल जाएगा। मैंने एक V C P U three point seven five G B RAM के साथ ले लिया है, तो ये एक सस्ता सा सर्वर मैंने यहाँ पे बना लिया है। बाकी सारी चीज़ें डिफ़ॉल्ट रखते हैं। डेबियन जो है ये वाला बुलसाई वाला यही लेकर चलते हैं, कोई चेंजेस मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ। सर्विस अकाउंट भी डिफ़ॉल्ट है। अलाउ में S T T P, S T T P S को अलाउ कर दें, ऑल्दो इसकी अभी हमें ज़रूरत पड़ेगी नहीं। यहाँ पे अगर आप नेटवर्क चेक करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको आपका डिफ़ॉल्ट नेटवर्क नज़र आएगा। इसी के अंदर मैंने अपना वो जो memorystore for redis instance से क्रिएट किया है, सेम नेटवर्क होना ज़रूरी है, मेक श्योर। अब यहाँ पे आप क्लिक करें, क्रिएट हो जाएगा ये। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा सर्वर रेडी हो गया है, जो कि यूएस सेंट्रल वन में बना है। N one standard one machine type है, आप कुछ भी मशीन टाइप ले सकते हैं। ये इसकी इंटरनल आईपी है और ये इसकी एक्सटर्नल आईपी है, यानी एक्सटर्नल है तो हम इसको इंटरनेट के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे एसएसएच करके डायरेक्टली यहाँ पे एसएसएच ले लेता हूँ, बाकी आप पुट्टी वुट्टी जिसके थ्रू लेना चाहें ले सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल मैं अपने जंप सर्वर नाम की इस मशीन के अंदर आ चुका हूं, आप देख सकते हैं। इसको फुल स्क्रीन कर लेते हैं। यहाँ पे अभी मैं अगर एल एस करूं तो मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा है, और अगर मैं यहाँ पे सर्च करके देखूं, मैं पहले सूडो एस यू कर लेता हूं सो दैट ये रूट यूज़र बन जाए। तो सॉरी मैंने इसको सूडो सू करना था, तो मैंने इसको रूट, रूट यूज़र बना दिया है। अब मैं काफ़ी सारे काम यहाँ पे कर सकता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों अगर मैं सबसे पहले तो अपडेट कर लेते हैं, एप्ट अपडेट करके आपको एक कमांड चलानी है apt डैश अपडेट, कोई स्पेस नहीं है इनके बीच में, आप एंटर करिए। आ, मेरे ख्याल से सॉरी सॉरी डैश लगा दिया मैंने, apt स्पेस अपडेट। तो ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसको अपडेट कर दिया है।
अपडेट करने के बाद आप कंट्रोल एल दबाइए, जिससे कि स्क्रीन जो है आपकी क्लियर हो जाएगी। अब अगर मैं यहाँ पे ये चेक करना चाहूँ कि यार क्या रेडिस सी एल आई मेरे पास है, तो रेडिस डैश सी एल आई आप सर्च करिए, आपको अभी यहाँ पर कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है बिकॉज ये अभी इंस्टॉल्ड नहीं है। और रेडिस पे काम करने के लिए और उसको कनेक्ट करने के लिए अगर आप रेडिस इंस्टेंस को कनेक्ट करना चाहते हैं इसके साथ, सॉरी इसके थ्रू उसको एक्सेस करना चाहते हैं, तो यहाँ पे रेडिस सी एल आई होना ज़रूरी है, तभी रेडिस वाली कमांड यहाँ पर चल पाएंगी। तो सबसे पहले आप यहाँ पे कमांड चलाएं apt install, उसके बाद आप यहाँ पे कमांड चलाएं रेडिस टूल्स, यानी जितने भी रेडिस के टूल्स हैं वो आप इंस्टॉल कर दो, ओपन सोर्स है, इंस्टॉल हो जाएंगे। आप देख सकते हैं सारे के सारे इंस्टॉल हो रहे हैं। ये कह रहा है यस और नो, मैं वाई दबा रहा हूं, एंटर करता हूं, तो ये सारे के सारे इंस्टॉल हो चुके हैं। अब मैं कंट्रोल एल करके क्लियर कर लेता हूं। अगर मैं अब चेक करना चाहूं कि क्या मैंने यहां पे रेडिस मेरा इंस्टॉल हो गया या नहीं हुआ है, तो अगेन वही कमांड दोबारा चलाएं, redis C L I and see, अब की बार आपको जो चीज़ें आ रही हैं वो अलग आ रही हैं। ये कह रहा है कि भाई हम रेडिस से कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं। एक्चुअली ये लोकल पे कनेक्ट होने की कोशिश कर रहा है 127.0.0.1 जो कि लूप बैक एड्रेस है, ये लोकल पे जाके रेडिस को सर्च कर रहा है, कनेक्शन रिफ्यूज्ड आ रहा है। लेकिन इसका मतलब रेडिस मेरा इंस्टॉल हो चुका है, नॉट कनेक्टेड आ रहा है। इससे बाहर आने के लिए आपको एग्जिट टाइप करना पड़ेगा और एंटर करना पड़ेगा, आप इस सिस्टम से बाहर आ जाएंगे, आप देख सकते हैं। अब यहां पे इस मशीन से अपने memorystore वाला जो मेरा मैंने बनाया हुआ है मैं उस पे चलता हूं और यहां पे आते हैं हम डेटाबेसेस में और यहां पे आपको memorystore नज़र आएगा, रेडिस में जाना है और ये जो आपका रेडिस इंस्टेंस है मुझे इसका एक्सेस लेना है, मैं इसके अंदर पहुंचना चाहता हूं, तो वो कैसे जाया जाएगा मैं आपको दिखाता हूं। आपने यहां पे एक कमांड चलानी है redis C L I, redis dash C L I space देके हाइफन एच यानी कि होस्ट नेम, वहां पे आपकी private IP of the Redis instance आ जाएगी जो हमने यहां पे डाली है। पोर्ट नंबर इस तरीके से देने की जरूरत नहीं है, वो अलग से दिया जाएगा, तो सिर्फ प्राइवेट आईपी को कॉपी करके आप यहां पे पेस्ट कर दें। इसके बाद आप यहां पे पोर्ट नंबर अलग से मेंशन करें हाइफन पी और पोर्ट नंबर आपका रहेगा 6379। ये आपको दिखा देता हूं मैं, यही पोर्ट नंबर है। अच्छा मैंने यहाँ पे हटा दिया, जस्ट अ मिनट, 6379 आप चेक कर सकते हैं। ये पोर्ट नंबर पे मैं एक्सेस करना चाहता हूं। तो क्योंकि ये मेरा प्राइवेट आईपी जो है ये, अ, इंस्टेंस का है, गूगल क्लाउड के अंदर ही है और यही मेरा जो है सेम नेटवर्क के अंदर है मतलब, और सेम नेटवर्क में ही मेरी वीएम चल रही है, तो ये आपस में प्राइवेटली कम्युनिकेट कर सकते हैं, तो यानी ये उसका एक्सेस ले पाएगा। मेरी जो ये वीएम है ये इसका एक्सेस कर पाएगी, आप देख लीजिएगा। अभी जैसे ही मैं एंटर करूंगा ये एंटर होके इसके अंदर कनेक्ट हो जाएगी। एंटर करते हैं, एंड सी, अब मैं इसके अंदर हूं दोस्तों, आप चेक कर सकते हैं। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि भाई मैं सच में रेडिस सर्वर के अंदर आ गया नहीं आया, हालांकि आपको साफ-साफ दिख रहा है कि आप इस आईपी के अंदर हैं और इस पोर्ट नंबर के अंदर हैं, यानी आप रेडिस इंस्टेंस का एक्सेस ले चुके हैं। बाकी आप यहाँ पे कोई छोटी-मोटी रेडिस कमांड भी चला के दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आ रहा है सेट की वैल्यू, ठीक है। तो ये सैंपल आपको देता रहेगा रेडिस की ये सेट की वैल्यू आपको करनी है। तो की आप यहाँ पर क्या रहेगी, की मैं ले सकता हूँ फर्स्ट नेम, तो एफ स्मॉल में लीजिएगा फर्स्ट नेम एंड स्पेस देके वैल्यू। वैल्यू क्या होगी आपकी, वैल्यू होगी आपकी सपोज करें Bhupinder, first name is Bhupinder. तो देखें यहाँ पे ये सब कुछ आपको आ रहा है, तो ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं, यहाँ पे जस्ट हम टेस्टिंग कर रहे हैं। तो मैं एक नाम फर्स्ट नेम सेट कर रहा हूँ, एंटर करते हैं, ये कहता है ओके। अब इसके बाद आप चेक करना चाहते हैं फर्स्ट नेम एंटर हुआ नहीं हुआ, डेटाबेस में आया नहीं आया, तो आप गेट करें। गेट का मतलब आपको चाहिए फर्स्ट नेम, एंटर करें, ये कह रहा है भूपिंदर। तो इस तरीके से आपको पता चल रहा है कि आप डेटाबेस में काम कर पा रहे हैं, तो यानी कि हमारा प्रॉपरली रेडिस एक्सेस हो गया है। अब अगर मैं इसी में अपेंड करना चाहता हूँ, यानी फर्स्ट नेम में ही कुछ नाम में ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं अपेंड एफ नेम करूंगा, फॉर एग्जाम्पल एफ नेम, और वैल्यू में लिखूंगा राजपूत, यानी आप भूपिंदर के आगे राजपूत भी अपेंड कर दें, जोड़ दें। आप एंटर करिए यहाँ पे इंटीजर 15, तो let me check get F name and see Bhupinder Rajput आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। तो इस तरीके से आप चीजें कर सकते हैं दोस्तों, आप जो भी करना चाहते हैं आप डेटाबेस के अंदर यहाँ पे रेडिस के अंदर कर सकते हैं। बहुत सारे काम है, ये जस्ट एक छोटी सी टेस्टिंग दिखाई है, हालांकि हमें इसमें जाने की जरूरत नहीं है। हमें सिर्फ ये पता होना चाहिए कि रेडिस को क्रिएट कैसे किया जाता है, फिर उसका एक्सेस कैसे लिया जाता है। आप इस मशीन को यानी कि जंप सर्वर को किसी और रीजन में भी बनाते अगर अपनी वर्चुअल मशीन को, तो भी आप उससे इसको एक्सेस कर सकते हो, बट शर्त है कि आपका जो नेटवर्क है वो सेम हो, यानी कि फिलहाल मैं डिफॉल्ट नेटवर्क में हूं तो मेरे डिफॉल्ट नेटवर्क में ही दोनों चीज़ें होनी चाहिए। ये मेरा डिफॉल्ट नेटवर्क है, आपको दिख रहा है वीपीसी नेटवर्क के अंदर, और इसी में मैंने अपनी वर्चुअल मशीन बनाई हुई है। अब वर्चुअल मशीन भले ही मेरी अमेरिका में हो या कहीं और हो, इट डजेंट मैटर, वो एक्सेस कर लेगा मेरे रेडिस इंस्टेंस को, जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया है। अगर आप इससे बाहर आना चाहते हैं आप एग्जिट दबा दें, कैपिटल में भी ले लेता है, ठीक है, कैपिटल में भी ले लिया इसने, वैसे स्मॉल लेटर ही हमेशा यूज़ करें, मेक श्योर, ठीक है। तो ये एक सिंपल सी चीज़ें हैं जो हमने देखी हैं। अब मैं दोबारा आपको लेकर चलता हूँ मेमोरी, memorystore के यहाँ पे जो कंसोल है, और यहाँ पे हम देखते हैं जाके कि और क्या-क्या है।
तो मैं अगर रेडिस इंस्टेंस पे क्लिक करूं दोस्तों तो यहाँ मुझे देखो एक चीज़ नज़र आ रही है, स्टेटस में रेडी नज़र आ रहा है, सीपीयू पे कुछ काम हुआ है इसलिए सीपीयू में थोड़ी सी मॉनिटरिंग में भी चीज़ें दिखा रहा है, इन और आउट नेटवर्क बाइट्स दिखा रहा है, मेमोरी कितनी यूज़ हुई है अभी कुछ भी नहीं हुई है, ऑलमोस्ट जीरो है क्योंकि सिर्फ भूपिंदर राजपूत मैंने एक नाम लिखा है। एस्टिमेटेड कॉस्ट यहाँ पे आ रही है। एडिट में क्या क्या कर सकता हूँ अगर मैं यहाँ पे चाहूँ तो देख लीजिए, इंस्टेंस आईडी आप चेंज नहीं कर सकते, ये ग्रेड आउट है, याद रखिएगा। डिस्प्ले नेम आप बदल सकते हो, डिस्प्ले नेम आप यहाँ पे लेकर Technical Guftgu लिख दो, इट डजेंट मैटर क्योंकि वो लोकल मशीन पे एक नाम है बस, नथिंग एल्स। कैपेसिटी क्या बढ़ाई जा सकती है? जी हाँ, कैपेसिटी बाद में भी बढ़ाई जा सकती है, बट टीयर चेंज नहीं किया जा सकता। बेसिक से स्टैंडर्ड पे अब आप नहीं आ सकते, ये बात याद रखिएगा। इवन लोकेशन भी आप चेंज नहीं कर सकते। बाकी आप सिक्योरिटी में जाएंगे, इनेबल ऑथ को कर सकते हैं, इन ट्रांजिट एनक्रिप्शन डिसेबल था तो अब डिसेबल ही रहेगा। मेंटेनेंस मोड को बाद में भी चेंज किया जा सकता है। कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे तो कॉन्फ़िगरेशन में वर्जन अब चेंज नहीं हो सकता है। ऐड कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करें तो वैल्यू यहाँ पे येस नो कर सकते हो, but you can not change the version. अब आप इसका वर्जन चेंज नहीं कर सकते। स्नैपशॉट बाद में भी आप चेंज कर सकते हो, दोज यू कैन डू. तो ये कुछ सिंपल सिंपल चीज़ें हैं जो आप एडिट में मैंने आपको दिखाई। इंपोर्ट करना चाहते हो किसी डेटा को तो अपने क्लाउड स्टोरेज में वो डेटा होना चाहिए, आप वहां से इसको इंपोर्ट कर सकते हो। तो देखिए क्लाउड स्टोरेज फाइल ये बिल्कुल साफ-साफ आपको बता रहा है और फॉर्मेट जो है डॉट आर डी बी रहता है। आप इसको क्लाउड स्टोरेज से एज इट इज पाथ बता दो किस बकेट पे पड़ा है, इंपोर्ट कर दो, सारे का सारा डेटा आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो अगर आपका कोई ऑन प्रमाइसिस के अंदर कोई रेडिस का सर्वर बना हुआ था, सिंपल है, उस डेटा के डेटा को पहले क्लाउड स्टोरेज में ले आओ और उसके बाद क्लाउड स्टोरेज से उसे यहाँ पे इंपोर्ट कर दो। इट्स वेरी इजी। अगर एक्सपोर्ट करना चाहते हैं जो भी डेटा अभी आपने काम किया है तो आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करिए। यहाँ पे आपके पास कोई बकेट होनी चाहिए, ब्राउज कर लेते हैं। एट प्रेजेंट अभी मेरे पास यहाँ पर आ, दो बकेट मुझे नजर आ रही हैं। मैंने सपोज ये वाली बकेट सेलेक्ट कर ली, I am going with this, और यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूं तो एक फाइल नेम बन जाएगी मेमोरी स्टोर रेडिस इंस्टेंस जो नीचे आपको नजर आ रही है। डॉट आर डी बी इसका फॉर्मेट होगा, ऑलवेज रिमेंबर। सेलेक्ट करेंगे आप और यहां पे आप एक्सपोर्ट करेंगे, आपका डेटा एक्सपोर्ट हो जाएगा। मैं आपको दिखाता हूं, क्लिक करते हैं। आप याद रखिएगा इसी नाम से फाइल बनेगी आपकी मेमोरी स्टोर इंस्टेंस के नाम से, जो कि एक्सपोर्ट हो रही है। तो लेट्स ट्राई, एक्सपोर्ट करके देखते हैं। This will export data from Redis instance TG to, uh, Google, uh, Cloud, uh, Resources, uh, US Central 1. This may take, take up to 10 minutes. Certain administrative operation like scaling, updating, configuring the instance will not be available until the export is complete. तो आप यहाँ पे अपने डेटा को एक्सपोर्ट करेंगे और वो आपको क्लाउड स्टोरेज में नजर आएगा। और उसके बाद उस डेटा को अगर आपने ऑन प्रमाइसिस में कहीं शिफ्ट करना है, कहीं और लेके जाना है, पे लेके जाना है, that you can easily do, ये भी आप कर सकते हैं। तो मैं जस्ट एक्सपोर्ट दबाऊंगा, डेटा स्टोरेज पे आ जाएगा। तो जस्ट इसको शो करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने प्रो-, पूरा प्रोसेस आपको समझा दिया है। तो ये कुछ मामूली सी, मामूली तो मैं नहीं कहूँगा, मतलब कुछ बुनियादी चीज़ें हैं जो यहाँ नज़र आती हैं। कनेक्शन के लिए प्राइमरी एंड पॉइंट यानी कि इसकी प्राइवेट आईपी आपको नज़र आ रही है। रेडिस वर्जन, यहाँ पे आप अपग्रेड का ऑप्शन देखिए यहाँ पे आ रहा है, लेट्स क्लिक ऑन इट। तो ये कह रहा है कि क्या आप इसको अपग्रेड करना चाहते हैं, दैट यू कैन डू, लेकिन आप डाउनग्रेड नहीं कर सकते। ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज है, आप 5 से नीचे वाले यानी कि 4.0 या 3.2 पे नहीं जा सकते, आप उससे ऊपर जा सकते हो। लेटर ऑन आपको रियलाइज होता है कि यार मेरे को लेटेस्ट वर्जन पे काम करना है, दैट यू कैन डू. ये वर्जन यहां से अपग्रेड किया जा सकता है। वहां पे एडिट के ऑप्शन में नहीं आ रहा था, यहां पे ये नजर आ रहा है, तो ये भी एक अच्छी चीज है। प्रेफर विंडो मेंटेनेंस की यहाँ नजर आ रही है, no maintenance has been schedule yet, ये भी आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। मॉनिटरिंग पे चलें तो मॉनिटरिंग में कुछ ऑप्शंस आपको नजर आएंगे, 1 घंटे, 6 घंटे, 12 घंटे की मॉनिटरिंग आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इवन आप कस्टम जाके कस्टम में जिस दिन से जिस दिन तक की मॉनिटरिंग देखना चाहते हैं आप देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करूँ तो देखिए टीयर बेसिक है, रीड रेप्लिका ये है, ये मेरी सारी कॉन्फ़िगरेशंस हैं जिसको मैं अपग्रेड कर सकता हूँ, वो यहाँ पे ऑप्शन मुझे नजर आ रहा है, मेरी कॉस्ट नजर आ रही है। तो टोटल कॉन्फ़िगरेशन आपकी जो भी मशीन की है आपको इस सेक्शन में नजर आ जाएगी। कनेक्शन में वही चीज़ है जो दिखा चुका हूँ। सिक्योरिटी पे क्लिक करते हैं तो तीन चीज़ें हैं, तीनों की तीनों फिलहाल डिसेबल हैं। आप चाहें तो ऑथ को इनेबल कर सकते हैं, ये ऑप्शन अभी आपके पास है जो आप बाद में भी इनेबल कर सकते हैं, जो कि हमने अभी चेक किया था। तो this is all about memorystore for Redis instance जो मैंने यहाँ पे आपको करके दिखाया है। आई होप ये लैब आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। लैब करने के बाद आप इस इंस्टेंस को डिलीट कर सकते हैं, जस्ट सिलेक्ट करिए यहाँ से, और मैं आपको दिखाता हूँ इसे कैसे डिलीट करना है। आप जस्ट इसके अंदर चले जाएं और यहाँ पे आपको डिलीट पे क्लिक करना है और ये कहेगा confirm deletion by typing the instance ID. तो इंस्टेंस आईडी क्या है, रेडिस इंस्टेंस डैश टीजी। मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, डिलीट करता हूँ। आप देखेंगे कि यह इंस्टेंस डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसे 2.5 मिनट के आसपास लगे हैं और 2.5 मिनट के आसपास में ये डिलीट हो गया है और अब मेरे पास यहाँ पे कोई भी इंस्टेंस नहीं है। लेकिन याद रखिएगा आपने एक वर्चुअल मशीन भी बनाई थी तो उसको डिलीट करना ना भूल जाएं। आप वीएम इंस्टेंसेस में जाइए और उसको भी डिलीट कर लीजिए ताकि आपकी कोई एक्स्ट्रा बिल ना लगे। तो आप इसको यहाँ पे सेलेक्ट करिए, यहाँ पे जाके डिलीट पे क्लिक करिए और इसको भी डिलीट कर दीजिए ताकि आपका कहीं भी किसी तरीके का बिल ना बनता रहे। मेक श्योर आप ये काम ज़रूर करें क्योंकि आप में से काफ़ी लोग पेड अकाउंट चला रहे होंगे, तो लास्ट में ये बताना भी ज़रूरी है कि डिलीट कैसे करना है, क्योंकि मैंने कई स्टूडेंट्स के साथ पास्ट में AWS के अंदर ये प्रॉब्लम फेस करी थी कि वो बेचारे भूल जाते थे सर डिलीट करना, क्योंकि मैं लैब में नहीं कराता था। तो मैं नहीं चाहता कि किसी का एक भी रुपया बिना वजह का गलती से बन जाए, क्योंकि आप सबका मेहनत का पैसा है। तो इसलिए इसको डिलीट करना भी मैं अब साथ-साथ आपको बता देता हूँ एंड में, ताकि आपको पता हो कि हमने क्या-क्या डिलीट करना है, क्योंकि आप लर्नर हैं, आपको नहीं पता होता, आप भूल जाते हैं। मैं memorystore डिलीट करता तो आप भी खाली memorystore डिलीट करके रह जाते, आपको भी याद नहीं आता कि कंप्यूट बना हुआ था, या आता तो बाद में याद आता जब तक आपके कुछ बिल बन जाता। तो मेक श्योर कि ये डिलीट करना होता है। तो ये दोनों चीज़ें अब हम डिलीट कर चुके हैं, ये भी डिलीट होने वाला है। तो दोस्तों इसको डिलीट होने में थोड़ा सा टाइम लगा है, 4 से 5 मिनट का, और ये वीएम मेरी डिलीट हो चुकी है। चलिए चलते हैं अब अपने बोर्ड की तरफ।
आई होप यार आपको लैब अच्छे से समझ आ गई होगी और memorystore फॉर redis का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। और चलिए एज यूजुअल बात को एक खूबसूरत, आ, शेर या आप कह लें कि गजल के कुछ मुख्तलिफ से अशार हैं उनके साथ कंप्लीट करते हैं। और ये मैंने अभी इंस्टाग्राम पे कहीं सुना था और मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ शायर का नाम मुझे यहाँ पर नहीं मालूम है तो, लेकिन, आ, अगर किसी को पता चले तो वो कमेंट में बता सकते हैं। और शेर कुछ यूं है कि सुनो शादी मुबारक हो, दुल्हन तो बन चुकी हो अब, सुनो शादी मुबारक हो, दुल्हन तो बन चुकी हो अब, बता भी दो कि सुनने को वो खुशखबरी मैं आऊं कब, किसी दिन छोड़ जाएगी तेरे बेटे को कोई जब, किसी आशिक की मां का दर्द समझ पाए तो शायद तब, इसे इंसाफ कहते हैं इसी से भागते हैं सब, इसी को पूजता हूं मैं इसी से कांपते हैं रब। तो ये एक शेर था जो मुझे अच्छा लगा, मैंने आपके साथ शेयर किया। और वो एक शेर था ना कि मैं तो गज़ल सुना के अकेला खड़ा रहा, सब अपने अपने चाहने वालों में खो गए। तो हो सकता है आप भी खो जाए। चलें, इजाज़त दें, ख्याल रखें अपना और दुआओं में याद रखिए।